अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to HK Edits. नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किसी भी वीडियो से Watermark कैसे रिमूव किया जाता है। इसके लिए हम सबसे पहले एक ऐसी वीडियो ढूंढेंगे जिसमें हमारे पास Watermark मौजूद हो। तो इसके लिए हम वीडियोस के फोल्डर पे चले जाएंगे ताकि हम ऐसी वीडियो निकाल सकें जिसमें Watermark मौजूद हो। तो ये हमने फोल्डर खोल लिए, तो हमें वीडियो मिल गई इसमें Watermark मौजूद है। इसे कॉपी करके पेस्ट कर देंगे premierepro के अंदर। और तो ये वीडियो पेस्ट होगी। अब इसे टाइमलाइन पे लाने के लिए एडजस्ट करेंगे। ये वीडियो हम टाइमलाइन पे ले आए हैं, वीडियो टाइमलाइन पे आ चुकी है। इसके बाद आ, किसी भी वीडियो से Watermark रिमूव करने का सबसे पहला तरीका ये है कि उस वीडियो को हमेशा डुप्लीकेट किया जाता है, यानी एक वीडियो को दूसरी वीडियो के ऊपर सेम वीडियो के ऊपर रखा जाता है। इसके बगैर आप कभी भी Watermark रिमूव नहीं कर सकते। तो इसके बाद जो स्टेप है आप वो करेंगे कि वीडियो के ऊपर क्लिक करेंगे जो कि टाइमलाइन पे मौजूद है। आपने क्लिक किया, उसके बाद ऊपर एक ऑप्शन होता है इफेक्ट कंट्रोल्स का, उसके बाद उस पर क्लिक कर देंगे। ये इफेक्ट कंट्रोल्स का ऑप्शन क्लिक किया, उसके बाद दोबारा क्लिक किया क्लिप के ऊपर और इस तरह का इंटरफेस आ गया। तो इफेक्ट कंट्रोल्स में हमारे पास एक ऑप्शन होता है स्केयर का, स्केयर शेप में बना होता है, आप उस पर क्लिक कर देंगे, ये इंटरफेस आ जाएगा। इसके बाद तो ये जो स्केयर होता है इसको एक ऐसी शेप में एडजस्ट करना होता है हमने जो लोगों की शेप के बिल्कुल सेम हो। तो इसे लोगों के साथ जो है वो एडजस्ट करेंगे, बिल्कुल उसी शेप में लाएंगे जिसमें लोगो है। तो ये ले आए हम एक हिस्सा, अब दूसरा हिस्सा लाएंगे। इस तरह से हमने ऊपर एडजस्ट किया। अब लास्ट जो हिस्सा है उसको भी ऊपर ले आएंगे और इसे भी एडजस्ट कर दिया, ऊपर से भी बराबर कर देंगे ताकि भाई कोई भी कोताही ना हो बीच में। तो अब इसके बाद यहाँ आपको काउंटिंग नज़र आती है जहाँ 960 लिखा है, इसके ऊपर आप क्लिक कर देंगे और इसे एडिट करके आप बढ़ा देंगे, 1100 कर दें ताकि ठीक लोगों के ऊपर आ जाए। जितना बढ़ाएंगे उतना ये ऊपर आएगा, उतना आगे बढ़ेगा। मैंने 1100 किया तो आप देख सकते हैं आधा लोगो जो है वो Watermark रिमूव हो गया। इसके बाद आप और थोड़ा सा बढ़ाएंगे तो और रिमूव हो जाएगा। मैं 1150 करता हूँ तो आप नाज़रीन देख सकते हैं कि ये पूरा Watermark रिमूव हो गया है। तो इस तरह से आप किसी भी वीडियो से Watermark रिमूव कर सकते हैं। इसके बाद आप क्लिक करेंगे तो नॉर्मल वीडियो प्ले होनी शुरू हो जाएगी Watermark के बगैर। तो अब आप कभी भी जब Watermark रिमूव करें तो ज़रूरी है कि आप अपना Watermark उसके बाद यूज़ करें ताकि जो है वहाँ से वो वीडियो का पार्ट नज़र ना आए जहाँ पे स्केयर से हमने लोगो रिमूव किया था। आप देख सकते हैं कि वीडियो नॉर्मल प्ले हो रही है। मज़ीद ऐसी वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।